Hey guys, welcome to channel A1 Academy, जहाँ सबसे पहले आपको bsc nursing रिगार्डेड हर एक अपडेट पता चल जाता है। एज पर द नोटिस 12 आप देख सकते हो जो कि शेड्यूल ऑफ कैप राउंड 1 के लिए था। आप देख सकते हो यहाँ पर जो कि आज का डे था ग्रीवियंस थ्रू ऑनलाइन टिकट के लिए। तो फाइनली बहुत सारे स्टूडेंट ने ग्रीवियंस यानी कि ओवरऑल जिनको इश्यूज था, बहुत सारे स्टूडेंट का एरर हुआ था registration करते समय, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते समय, किसी का date of birth D O B wrong था, तो किसी की कास्ट रॉन्ग थी, तो ओवरऑल किसी ने अपने मदर का नेम गलत डाल दिया था। तो सबने यहाँ पर ठीक कर लिया होगा। मे बी यहाँ पर इन्होंने ज़्यादा, थोड़ा ज़्यादा टाइम देना चाहिए था, जो कि उन्होंने लगभग यानी कि ओवरऑल देखिए आज साढ़े पाँच बजे तक ही था। तो बहुत सारे छात्र मुझे कमेंट कर रहे थे कि ओवरऑल हमें ग्रीवेंस करना है या फिर हमें यहाँ पर ओवरऑल क्या कुछ करना है, तो पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने प्रीवियस वीडियो में दे दी थी। तो फाइनली ग्रीवेंस का अगर टाइम बढ़ जाता है, ठीक है, अगर आपका भी कुछ एरर बाकी है फिलअप करने का, अगर टाइम बढ़ जाता है तो मैं आपको अलर्ट करने वाला हूँ। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब करें। अब बात आती है यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट, ठीक है, जो कि है Final Merit List की और online preference choice filling form, जो कि आपका कैप राउंड 1 के लिए, ठीक है ना। तो इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है, मैं पूरा यहाँ पर आपको प्रोसीजर बताने वाला हूँ कि कैप राउंड 1 के लिए आपको क्या कुछ डॉक्यूमेंटेशन, क्या कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर पहले से ही यानी कि आपको इन्फॉर्म होना चाहिए, मतलब आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए कि कैप राउंड 1 के लिए हमें क्या कुछ यहाँ पर ज़रूरत पड़ने वाली है और क्या कुछ हमें पहले से नोट डाउन करके रखना है। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ने यानी कि शॉर्टिकल मिस्टेक की थी registration करते समय, ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते समय, ऐसी शॉर्टिकल यानी कि बहुत ही शॉर्ट, बहुत ही कम टाइप मिस्टेक न हो, इसलिए आपको वीडियो पूरा वॉच करना है। और हाँ, आज का एक जो लेटेस्ट ऑफर है, बहुत सारे स्टूडेंट एनरोल कर रहे हैं गाइस, जो कि 499 में आपको पूरा काउंसलिंग सपोर्ट मिल रहा है। मतलब आपका जो ओवरऑल पूरा टेंशन है ओवरऑल हमारी काउंसलिंग टीम संभालेगी, ठीक है। आपको जितना भी टेंशन है ओवरऑल आपका कैप राउंड 1 किस टाइप होगा, आपको क्या कुछ फिल करना है, आपका परसेंटाइल कितना है, आपका रैंक कितना है, उसके बेसिस पर आपको कौन सा कॉलेज मिलेगा, गवर्नमेंट मिल सकता है, प्राइवेट मिल सकता है। ओवरऑल पूरे Doubt जो है ना, आपके पूरे Doubt हमारा जो काउंसलिंग टीम है वो संभालेगा। तो सबसे पहले आपको जो 499 का अभी हाल फिलहाल में ऑफर चल रहा है उसको एनरोल कर लेना है। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोलेंगे कि ओवरऑल सर क्या कुछ प्रोसेस है और हमने अगर 499 रुपीज़ का बैच परचेज किया तो हमें क्या कुछ यहाँ पर जो है रिक्वायरमेंट हमारी क्या है, हमारे Doubt सॉल्व होंगे क्या और हमें क्या कुछ मिलने वाला है। सबसे पहले तो आपको मैं प्रूफ दिखा दूं, आप देख सकते हो अभी अभी एक स्टूडेंट ने पेमेंट किया है। ओवरऑल लगभग 47 स्टूडेंट अब तक ओवरऑल हो गए हैं और 100 का बैच है, लगभग फिफ्टी, 53 सीट्स बाकी है। तो आप सभी एनरोल कर लीजिए। ओवरऑल टॉप जो यहाँ पर 100 स्टूडेंट हो गए उनका ही हम काउंसलिंग करने वाले हैं, मतलब ज़्यादा सीट्स नहीं है, ओनली 53 सीट्स अवेलेबल है। तो फटाफट से एनरोल कर लीजिए। आज का लेटेस्ट ऑफर है 499 ओनली। आप देखिए मैं स्टूडेंट का कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर हाइड कर दिया हूँ, ओनली आपको उसका फेवरेट कॉलेज यहाँ पर दिख रहा होगा कि फेवरेट कॉलेज उसने लिखा है। Then one payment में विथ प्रूफ आपको दिखा दूँ, इस पर क्लिक करता हूँ। जो उन्होंने पेमेंट कर दिया उसका जो है स्क्रीनशॉट भेजा था, मैं उसका स्क्रीनशॉट आपके सामने रख रहा हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर जो कि फाइनली ट्रांसफ़र डिटेल और यहाँ पर विथ डेट विथ तारीख आपको दिख रहा होगा, ठीक है। आप देख सकते हो आज ही अभी अभी ट्रांजिशन सक्सेसफुल नाइनटीन अगस्त पाँच बजकर ट्वेंटी टू मिनट्स हुए थे, ठीक है। Then one मैं आपको बताता हूँ प्रोसीजर क्या कुछ रहती है। BSc nursing counselling team support आप देख सकते हो क्या कुछ फैसिलिटीज़, क्या कुछ सर्विस आपको मिलने वाली है। सबसे पहले तो phone call session until your admission in best college. After payment student will add in the counselling group, Telegram group और uh, आप सभी के question doubt will give other benefits, exclusive services, WhatsApp chatting, counselling support only for Maharashtra student. तो गाइस 53 सीट्स अवेलेबल है ओनली। आपको सिंपली उस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही आपके सामने एक होम पेज ओपन होगा जो कि काउंसलिंग टीम सपोर्ट है। आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके student name, your course, mobile number और your favourite college, college list जो आपकी दो चार कॉलेज थे वो डाल दीजिएगा, पेमेंट कर लीजिएगा। आपको यहाँ पर स्कैन करके पेमेंट करके एक उसका जो स्क्रीनशॉट है वो अपलोड कर देना है और अपलोड करते ही आपको यहाँ पर सिंपली सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। वो जो सिक्स रिक्वायरमेंट है वो आपको यहाँ पर डन लिख देना है और सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद विद इन वन आवर आपको कॉल आ जाएगा। तो चलिए अब देखते हैं ओवरऑल कैप राउंड वन के लिए क्या कुछ रिक्वायरमेंट है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर final merit list BSc nursing की ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त को आने वाली है, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट अगस्त लगभग लगभग शाम के पाँच या फिर सात बजे तक आपकी मेरिट लिस्ट पब्लिश कर दी जाएंगी। जैसे ही मेरिट लिस्ट पब्लिश होती है और जैसे आप सभी की प्रोविजनल मेरिट लिस्ट आई है उससे ही यहाँ पर एडवांस लेवल की आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट रहने वाली है। मतलब आपने कुछ मिस्टेक की थी वो सब मिस्टेक राइट होकर ओवरऑल उसमें चेंजेस होकर uh, सब कुछ जो है फाइनल मेरिट लिस्ट में आ जाएगा। इसीलिए फाइनल मेरिट लिस्ट यहाँ पर कहा गया है, मतलब फाइनल है। इसके बाद आप कोई भी यहाँ पर uh, जो है क्या बोलते हैं उसको, अगर आपने कुछ मिस्टेक की है तो आप सुधार नहीं पाओगे। Then one आता है यहाँ पर इंपॉर्टेंट जो कि है online preference choice form filling process by eligible candidate. जो भी कैंडिडेट इस फाइनल मेरिट लिस्ट में आ गया, ठीक है, जो भी कैंडिडेट फाइनल मेरिट लिस्ट में शो ऑफ हो गया उनको ही यहाँ पर ऑनलाइन प्रेफरेंस के लिए चॉइस फॉर्म फिल कर यानी कि करने के लिए ओवरऑल आप एलिजिबल हो। तो चॉइस फॉर्म फिलिंग आप ही कर सकते हो जो फाइनल मेरिट लिस्ट में आया है। तो आपको लगभग लगभग यहाँ पर मिलते हैं तीन दिन। आप देखिए twenty first, twenty two, twenty third अगस्त तक, यानी कि तीन दिन आपको मिलेंगे चॉइस फिलिंग फॉर्म फिलअप करने के लिए, ठीक है। एंड then one जैसे ही आपने चॉइस फॉर्म फिलअप कर दिया, यह बहुत इंपॉर्टेंट बात है। नंबर फोर जो पॉइंट है चॉइस फिलिंग, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। माइनर माइनर मिस्टेक यहाँ पर नहीं होनी चाहिए, मेजर तो दूर की बात है। अगर माइनर मिस्टेक हो गए तो आप कैप राउंड से बाहर जा सकते हो, आपका ओवरऑल जो कॉलेज है आपको मिलने से बाकी रह जाएगा।
पिछली बार बहुत सारे स्टूडेंट ने मुझे कमेंट किया था कब, जब उनका overall form choice filling form fill up हो गया और कैप राउंड वन डिक्लेयर हो गया, लेकिन कैप राउंड वन डिक्लेयर होने के बाद, कॉलेज अलॉटमेंट होने के बाद उनका नाम नहीं था, जबकि उनको अच्छे परसेंटाइल थे, ninety, ninety two, ninety five percentile वाले कुछ ऐसे स्टूडेंट थे जिनका नाम कैप राउंड वन लिस्ट में नहीं था, क्योंकि उन्होंने बहुत माइनर और मेजर दोनों मिस्टेक करके ओवरऑल फॉर्म फिलअप कर दिया था। तो ऐसी मिस्टेक आप न करो, इसलिए काउंसलिंग रखी जाती है और उसका फ़ायदा आपको लेना चाहिए। ओनली फोर नाइन नाइन रुपीज़ में यहाँ पर काउंसलिंग टीम सपोर्ट आपको कर रहा है, तो प्लीज़ आप अभी एनरोल कर लीजिए, क्योंकि कल ओवरऑल जब यहाँ पर आपका फॉर्म फिलअप डेट आ जाएगा, फॉर्म फिलिंग प्रोसेस आ जाएगा, तब से यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट से लगभग प्राइस बढ़कर नाइन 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 मतलब लगभग लगभग वन थाउजेंड तक यहाँ पर प्राइस बढ़ने वाला है। तो मेक श्योर अभी आप पेमेंट कर लीजिए। फोर नाइन नाइन मैंने आपको विथ प्रूफ यहाँ पर दिखा है। देन वन क्या होगा, आप सभी ने चॉइस फिल कर दिया और जिस स्टूडेंट ने अच्छे से चॉइस फिलिंग कर दी, कॉलेजेस प्रेफरेंस लिस्ट अच्छे से डाल दी, देन वन उसके बाद डिक्लेरेशन ऑफ सिलेक्शन लिस्ट जो कि ट्वेंटी फोर को होगा, ठीक। देन ट्वेंटी फोर अगस्त को आप सभी का कैप राउंड वन अलॉटमेंट जो आपको कॉलेज अलॉट हुआ है वो आपको दिख जाएगा। और देन वन सिक्स पॉइंट में देखिए, physical joining and filling status, retention form with all original document and requisite fees by D D and cheque. Then one आप सभी को ज्वाइनिंग के लिए ओवरऑल कॉलेज जाना पड़ेगा और ट्वेंटी फाइव अगस्त से लेकर ट्वेंटी नाइन अगस्त तक शाम के छः बजे तक आपको अपनी एडमिशन कंफर्म करनी पड़ेगी। अब आता, बात आ जाती है उन स्टूडेंट की जिन्हें कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, तो कैप राउंड टू होगा, थ्री होगा, यह आपको फर्दर जो रिक्वायरमेंट है, फर्दर जो नोटिस है वो ऑफिशियल वेबसाइट पर डाली जाएगी, तब आपको डेट्स के बारे में पता चलेगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट क्वेश्चन पूछेंगे कि कैप राउंड कितने होते हैं, तो एज़ पर द ऑफिशियल आपको मैं बता दूं लगभग एक दो तीन भी यहाँ पर कैप राउंड हो सकते हैं और मॉपअप राउंड भी होते हैं। तो पूरी जानकारी जानने के लिए आपको काउंसलिंग अभी परचेस कर लेनी है। आपको ओवरऑल आपका फॉर्म फिलअप, आपके कॉलेज लिस्ट, ओवरऑल आपके मार्क्स के ऊपर बनाए जाते हैं, तो आप सभी अभी एनरोल कर लीजिए और आपको विद इन वन आवर कॉल किया जाएगा। तो चलिए, जैसे ही कुछ ऑफिशियल अपडेट आ जाता है मैं आपको अलर्ट करने वाला हूँ। और हाँ, बहुत जल्द एक न्यू वीडियो होगा जो कि आप सभी के कैप राउंड रिगार्डेड बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्स। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन प्रेस कर दीजिए।